नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yah kaise 2 यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों यहाँ पर अगर आप अपने aadhar card में एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं किसी भी कारणवश, मान लीजिए आप यहाँ पर एक शहर से दूसरे शहर में रहने चले जाते हैं एंड ऐसे में यहाँ पर आप अपने aadhar card में एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं डायरेक्ट यहाँ पर घर बैठे बिना किसी भी सर्विस सेंटर में जाए, यानी कि जो भी UIDAI का सेंटर होता है वहाँ पर बिना आप पहुँचे चाहते हैं कि आपका यहाँ पर घर बैठे मोबाइल फ़ोन की मदद से एड्रेस इजीली चेंज हो जाए, तो यहाँ पर ज़रूर आज की इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बिकॉज यहाँ पर आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ एकदम जेन्युइन ट्रिक एंड यहाँ पर करके दिखाऊंगा कि कैसे आप यहाँ पर ईजिली अपने aadhar card में अपने एड्रेस को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाला है। उससे पहले अगर अभी तक आपने वीडियो को एक लाइक नहीं किया, लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी ही वीडियोस आपके ज़रूरत के लिए हम हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखिए, वीडियो में सबसे पहले आप लोगों को अपने डिफ़ॉल्ट क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन को ओपन करना है एंड यहाँ पर आपको सर्च के आइकन पे जाना है। जाने के बाद देखिए आपको यहाँ पर टाइप करना है U I D A I dot G O V dot in and उसके बाद आपको इसे यहाँ से सर्च कर लेना है। एंड जिसके बाद दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा UIDAI का यहाँ पर गवर्नमेंट वेबसाइट। एंड जहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा कि दोस्तों आप यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे तो आपको दूसरा ऑप्शन दिखाई देगा अपडेट आधार का। एंड दोस्तों उसी में आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा तीसरा, अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा ऑनलाइन। तो दोस्तों आपको अपने एड्रेस को चेंज करने के लिए आपको सिंपली इसी वाले ऑप्शन पर टैप करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप इस पर टैप करते हैं आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहाँ पर देखिए आपको दिखाई देगा you can now update your name, date of birth, gender, address and language online. आप यहाँ पर देखिए अपने सभी चीज़ों को यहाँ पर ऑनलाइन चेंज कर सकते हैं बिना यहाँ पर किसी भी सेंटर में विजिट किए। तो जिसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन दिखाई देगा प्रोसीड टू अपडेट आधार का। तो आप लोगों को दोस्तों simply proceed to update Aadhaar वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर आपको दिखाई देगा Aadhaar update portal, update Aadhaar online का एक पेज दिखाई देगा, जिसमें कि यहाँ पर आपको अपने बारह अंक का यहाँ पर यूआईडी नंबर यानी कि आधार नंबर इंटर करना होगा। दोस्तों सिंपली आपको यहाँ पर अपना आधार नंबर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे की तरफ आपको एक इंटर कैप्चे का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस जगह पर यहाँ पर आपको सिंपली अपना इंटर कैप्चे कर देना है। इंटर कैप्चे कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। एंड देखिए जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं आपके यहाँ पर रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी चला जाएगा। आपको यहाँ पर उस ओटीपी को इंटर कर देना है। ओटीपी को इंटर करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर इसमें लॉगिन कर लेना है। अब दोस्तों जैसे ही आप इसमें लॉगिन कर लेते हैं यहाँ पर देखिए आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर आपको दिखाई देगा Update demographics data including address. यहाँ पर देखिए आपको दो ऑप्शंस दिखाई देंगे, update demographics data, update address via secret code. तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमें address चेंज करना है, तो जिसके लिए हमें यहाँ पर अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है पहले ऑप्शन पे। जिसके बाद यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर हमें बहुत से ऑप्शन दिखाई देंगे, language, name, gender, date of birth, address, mobile number, email, यानी कि हम इन सभी चीज़ों को यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। नेम को यहाँ हम अपने लाइफ टाइम में दो बार चेंज कर सकते हैं, जेंडर को एक बार, डेट ऑफ बर्थ को सिर्फ एक बार हम चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर address को हम हर महीने में अगर चेंज करना चाहें चेंज कर सकते हैं। एंड यहाँ पर देखिए language, mobile number and email का ये जो ऑप्शन है अभी यहाँ पर ये वैलिड नहीं हुआ है, यानी कि अभी के लिए ये नहीं आया है। जैसे ही अपडेट होता है मैं आपको यहाँ पर इस पर भी वीडियो बना के दिखा दूंगा। तो जिसके लिए आप यहाँ पर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब हमें यहाँ पर अपने address को चेंज करना है, तो यहाँ से हम address वाले ऑप्शन को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे एंड जिसके बाद यहाँ पर हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। एंड जिसके बाद यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर हमें दिखाई देगा इंटर द डिटेल का एक ऑप्शन, जहाँ पर हमें अपना पूरा डिटेल दे देना है। जो हम यहाँ पर नए address पर रहते हैं वो डिटेल हमें यहाँ पर प्रोवाइड करना है एंड उसी के हिसाब से यहाँ पर हमें कोई भी अपना एक address proof सिलेक्ट कर लेना है। एंड दोस्तों यहाँ पर देखिए आपके पास जो भी address proof होगा वही आपको देना है, मतलब आप जहाँ प्रेजेंट टाइम में रह रहे हैं वही का आपको address proof देना होगा, तो आपको वो यहाँ से दे देना है एक। एंड उसके बाद यहाँ पर उसका एक डॉक्यूमेंट आपको फ़ोटो अपलोड करना होगा, तो आपको अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। उसके बाद आपको प्रीव्यू पर टैप कर देना है। एंड जिसके बाद यहाँ पर देखिए आपका आधार में address के लिए यहाँ पर फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। एंड यहाँ पर कुछ दिनों के बाद आपका U I D A I के थ्रू यहाँ पर आपको एक रजिस्टर मोबाइल नंबर पर मैसेज भी आ जाएगा कि आपका यहाँ पर address चेंज हो चुका है। एंड यहाँ पर आप इजीली अपने aadhar card को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। ऐसे ही और मज़ेदार वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं एक और नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।